तो हेलो दोस्तों मुझे तो आप जानते हैं माइने में सनी मुष्ले सीनर फेकल्टी और सी सेट अभी मन्यों यह तो आज मैं कुछ पढ़ाने बढ़ाने नहीं वाला यार मेरा दिन याज पढ़ाने का मैं उससे वह जादा इंपॉर्टन बाग करने आप लोगों के साथ जो सी सेट दोहजर चौविस के एक्जाम उप इंपॉर्टन है खासकर उनके लिए यह तयरी चुके है और अब दूसरी बार दिसकर दे रहे हैं और उनके लिए पहली बार दे पेली को आप यह पटादा देश्तों अब कि यहां पर आएगा कोश्टन मार्क कि क्यूं मेरे अभी पीट है कि माइक्रोगोर्स इतने इंपॉर्टेंट है क्यों आप इसको जवाब दे सकते हैं प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखेगा यहीं तक पॉस करके कि आपके इसाफ से माइक्रोगोर्स इंपॉर्टेंट है या आप बताएगा क्योंकि मैं जो पॉइंट बताने वाला हूं बहुत वैलिट से पॉइंट है और छोट छोटे पॉइंट है और इनको कई बार अंडरस्टिमेट किया जाता है हम सोचते इनके बारे बट आज आपको हर पॉइंट से रूप रूप कराऊंगो तीन से चार बह परसेंटेज कर लिया आप सपोज करो दस कोश्चन लेका रहो प्रीविश एर जिसमें से आपके साथ से आठ कोश्चन बन रहे हैं या या पांच से भी बन रहे हैं तो चलेगा प्र्ट क्या ऐसा हो सकता है कि प्रीविश एर के दस के दस कोश्चन बनने चाहिए हां जब जाके सिलेक्शन होगा विकोज जब आप 2023 के बात करते ना उसके अंदर क्या था अगर आप 2019 का पेपर उठागे देखोगे ना 2020 का पेपर उठागे देखोगे आपको पता चलेगा यहां से कितने कोश्चन का प्रीवश एर कोश्चन तो करने ही करने है तो फिर प्रेक्टिस कहां से की जाहे कैसे प्रेक्टिस करें क्यों करें हमें एकूरेसी गिर्ण करनी है पूरा पता है खरीदना नहीं है अगर परसेंटेज को खरीदता हूं या कोई नंबर सिस्टम को खरीदता हूं 150 रुपे का जो कोर्स है मेरे पास मैक्सिम 200 रुपे का होगा इसे जाधा क्या होगा 300 का होगा पर उसके अंदर बहुत कुछ वैलिडेशन है सबसे पहले क्या मिल रहा है आपको कौन से आप वीडियो मिल रही है कि पर लेक्चर में लेक्चर की वेटेज के इसाब से उसके अंदर डेटा कलेक्शन है या नहीं वीडियो का नंबर दो रिसॉर्सीज़ है इसको वैब नोट्स बोल देते हैं कि नबर तीन बेक्टिस कोश्चन अगरा जिसके अंदर आपके प्रिविस एर कोश्चन इंख्लूडिड़िड है तो अब कुरेसी कैसे आएगी जब आप यह वीडियो देखोगी आपको यह पता चलेगा कहां पर कम है कहां पॉइंट है मतलब जब थक आप इन एक पॉइंट को पॉस्टी में नहीं बदलोगे ना उन को सेप्ट को अच्छे से नहीं करोगे आप नहीं इस एकुरेसी को गीन तर सकते मैं चाहता हूं साथ से आट की आटी सापके नो कोश्चन हो एक अदर कोश्चन का चलो मैं मार्जन लेता हूं इतने एकुरेसी हमें चाहिए भी या चाहिए क्योंकि यह परसेंटिज जैसे चप्टर चोटे है नंबर सिस्टम की बात करो साथ से आट कोश्चन हो रहे हैं तो बहुत बड़ी ह हुई है और इसके साथ आपको से सीरीज मिल रहे हैं उसी चैप्टर की मतलब उस चैप्टर के कोश्चन को आप कंपाइल करके 10-10-20-20 के सैट में आप टैस्ट दे सकते हूं तो इतना खुश्टो भाईया एक मेरे को माइक्रो को से मिल गया कि एकुरेसी गेन करनी करनी है न गया यह आप मैंक्त अपत्soft है क्योंकि हमने धो माइक्रो को सीवीडियो को इक लिए जीन है कि प्रॉकर मेंनर में है कि इंगर आपके पास देखो सिद्धे से बात सब्सक्रास की जी ये मुझे दिली जाना है यही बात है बच्चे जो बहुत बड़ी कलती करते हैं से कोई बुरा ही निया कोई निया बड़ नियुंत बुस्क्रेश को लेकर मोर्ट को लेकर ना पर विडिएयो में आपका लेवल थोड़ा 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 बढ़ता जाएगा और लेवल हो जाएंगे चुन प्रिविशोजन की बात न हुआ है मतलम आपको पता चलेगा वाट आपको पता चलेगा अब जितनी उत्रह थीजिक्टेशन के अपके यूज लेस उसे अगर अपने प्रिविशार को क्वें नहीं के मैं बतारोह आपको सूपर इंपॉर्टेंट भीया सूपर इंपॉर्टेंट में प्रिवेसर कोशन रामबान की तरह हैं तो आपके एफर्ट्स को कम कर देगा माइक्रोगोड मतलब आपको भार बार अलगले डिरेक्शन में भागना सिर्फ एक माइक्रोगोड से लिजे और उसको फॉलो कीजिए फिर आप देखें एक्जाम में कि दर अच्छा कर रिखेंगे कि अबर तिन मेक वीक पॉइंट मतलब क्या मतलब हो इसका पहलो हिंदी में समझो कि अपने जो वीक पार्ट आपका जो कमजोर पार्ट है उसको एक स्ट्रॉंग पॉइंट मतलब क्या हो इस बात का कि अगर सपोज कीजिए नंबर सिस्टम आपको नहीं आता है सपोज करो बच्चे नंबर सिस्टम के विचे पढ़ दें बट उनको यह नहीं पता कि नंबर सिस्टम के कुछ कोशन एल सेम और सेम के साथ आते हैं तो मेरी मानिये तो पहले अप एल सेमें को खत्म केजिए फिर अप नंबर सिस्टम पे जाईए तो आपके असानी से प्रश्ण होगे बिकास दो एक कुशन होते ना आपके नंबर सिस्टम इंक्लूड होते हैं यह एक बैल बजी इतनी देर के बाद लाइट जली इतनी देर के बाद चार-पांच जली तो कितनी देर बाद जलें उसके आगे ड्वांस लेवल के कुशन आने लगे हैं नंबर सिस्टम का कुछ पूछ लेगा आप से इसी तो पहले उसका एल्सके निकालना को उसके बाद आप इन कुश्चन को कर पाएंगे तो सपोस कीजिए आपका कोई वीक पॉइंट है कोई भी चप्टर हो सकता है वो नॉट इवन नंबर सिस्टम क्योंग नंबर सिस्टम क्योंग भी होगा नो ड लगाना और दो में लगानो तीन में लगानो अच्छा है अगर हर गोश्चन इसमें लगाएंगे तो फिर आप कॉलिफेकेशन की रेस में भागेंगे और बच्चों के साथ जो कॉलिफाइब करने करें दोड़न है बस जबकि हमारी तिंकिंग क्या है कि आपको उस रेस से निकालके एक उस परवश रंकल पर बिठा दिया जाए उस चोटी बिठा जाए जहां पर आप सिर्फ उस रेस को देख रहे हो यहां रेस हो रही है क्योंकि आपके तैयारी बहुत अच्छी है और कॉन्फिटेंटली बिल्कुल नहीं होना एक्जाम में कि यहां मुझे अगर मैं सिर्फ माइक्रोगोर्स के थूप मेरा closes करता हूं और यही मेरा जाएटिक समझ एक रिपोर्ट के जिए bater स्टुरेंट ने कोच्छन पुछाएं उसका जवाब को जैसे आप चाहेंगे वैसे मिलेगा वट्सैप नमबर मिलेगा आपको जो दिया हुआ वो वट्सैप नमबर उसके तो पता चलेगा तो बहुत सारे ऐसे हैं ऐसा नहीं कि आपको एक पर हमने वीडियो लेक्शर दे दि तो इस सिचुएशन से निकलिए आपके वीक पॉइंट को जब तक आपका स्टॉंपट नहीं बनाएंगे बच्चों आप एक ऐसी सिचुएशन में हैं तो क्वालिफिकेशन की रेस में आपको लेके चला हूँ अभी समय है अगर आप जोइन कर दें और इन बच्चों नहीं अभी तक स्टार्ट के थायारी उनके लिए भी मेरे बहुत अच्छी चीज़ है बताऊंगा अभी क्लास के लेक्चर के एंड में बट पहले माइक्रो कोर्स के बारे में हम अच्छे से डीटिल में समय ले तो होफिल यह पॉइंट आपको समझ आ गया होगा कि वीक पॉइं है किया जो मैंठट्स आ आपने किये हुए है तक कि किसी भी हिसे किया हो कहीं भी यूट्प पे देखो कहीं भी देख उ किसी नहीं सिखायों क्या वो सही है मैक्सिम बच्चा आज के टामें एक्स वाई जट वेरियबल लेके करते हैं जो बहुत गलत वे है को करने के आप अगर यूटूब पे मेरे सेशन देखेंगे ना यह वो प्रीवेस एर क्यों बहुत रेर हैं मैंने कहीं पे किसी वेरियबल स किसे सलूशन को करवाया मेरा सिंपल सा फंडा रहता है परसेंटे से करी उस को ट्राइ करिए नहीं हो रहा आपको लगड़ा लंबा जा रहा फिर आप वेरियबल लीजिए वेरियबल बेसिकली कहां लिया जाता है जहां परसेंटेज रेशो के साथ हम रूपीज की बात कर कि वहां मुझे लेना पड़ेगा कि आपको बेसिकली कोशन का जिकरा करना चाहूं को बढ़ा दिया तो इस केस में सिर्फ और सिर्फ रिशो को लेकि नहीं चल सकता यहां पर अगर मेरे पास सेलिंग बढ़ाया हो तो अगर डिफरेंट बढ़ाया हो तो मैं एक कंक्लूजियर पर नहीं आ सकता वहां पर डेड़ेंड है और वहां पर क्या करना पड़ेगा वहां पर आपको विरीबल ज्यादा बैटर है एस कंपे टू रेशन और परपोशन तो इसी को बोलता है टू दी पॉइंट प्रिपरेशन कि आपको एक्चुली में सिरफ टू दी पॉइंट पढ़ना आपको नहीं इधर का पढ़ना गाड़ी चलाते ना वीकल चलाते हो आप बाइक राइड करो या आप अपना क्या ना मैं काड राइव कर रहो तो ध्यान क सिगी रहा बहुत मुश्किल हो जाएगी तीन महीने दो महीने बाद भी यह करना तो आज कर लोगे तो अट लीस्ट आपको उतना समय मिलेगा कि आप लोग अच्छे से अपना प्रिपरेशन कर सको रिवीजन कर सको जिस बच्चे ने रिवीजन नहीं कि उसका सी सेट को लि रिवाइज नहीं करोंगे कुछ नहीं होने वाला भी बता रहा हूं तो ध्यान रखिए सब चीज़ों के लिए इसका मतलब क्या है देखो हर जगां जहां आप जाओगे आपका पूरा कोर्स थोप देंगे भाईया कर लो कैसे फाइदा फाइदा कैसे जो चीज मुझे नहीं चाहिए अगर मुझे सिर्फ नंबर सिस्टम पढ़ना तो आफ टू पे ओनली फॉर नंबर सिस्टम ना कि मुझे पूरे कोर्स का देना है क्वालिटी को देखिए इस ताम कॉंटिटी पे मत जाएए गोफर कॉलिटी मैं हमेशा से कहता हूं क्वालि तो सिरफ उतने पोर्शन को टार्गेट करना जो आपको करना इतनी सी बात है बच्चों प्लीज इस वेरी वेरी इंपोर्टन पॉर्यूर्य उपकमिंग इंग्जाम अब जिन बच्चों ने नहीं शुरू किया उनके लिए क्या है क्या वह भी माइक्रो कोर्स करें अगर कि किसी बच्चे को कम्प्लीट कोर्स करना है तो क्या कर सकता है हमारी टाइमिंग यह है और यह मेरी कोर्स की डिटेल है इसमें जिसमें जो है यह ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच आपका है इसमें आपके 50 कौन 25 लेजी के पंदरा आपको इंग्लिश के डेडिकेटी लेक्श साथ 1651 पर कॉल कर सकते हैं और वट्सएप कर सकते हैं प्लीज वेश्ट टाइम और दूसरी बाद यहां बेटा हमारे वट्सएप ग्रूप है इस वट्सएप ग्रूप को भी आप जोइन कर सकते हैं लिंक इजना डिस्रिप्शन थैंक यू तो प्लीज इन पॉइंट को सकते हैं और वहां तो थे भी आप कर लग्रूप है बेटान दूसरी बाद टूसरी बादी घर टाशप मनंग टूसरी डिक लिक टूसरी बादी हैं